ग्वालियर नगर निगम के रिटायर अधिकारी की बहु मंजिला इमारत सत्यम टावर से संदिक्द परिस्थतियों में गिरने से मौके पर ही मौत हो गई हाथसे की सूचना मिलने पर थाना विश्व द्याले की पुलिस घटना स्थल पर पहुँची और म्रतक रिटायर अधिकारी राम नरेश राठोर के शव को निगरानी में लेकर मौका यवारदात का पंचुनामा तयार कर म्रतक के शव का पोस्ट मौटम कराने के लिए पीम हाउस लेकर पहुँची और पुलिस हाथसे की जाँच में चुट गई है दरसल ग्वालियर शहर की अलका पुरी इस्थत सत्यम टावर की सात्वी मंजिल पर नगर निगम से डिटायड वाड अधिकारी राम नरेश राठोर अपनी पतनी के साथ रहते हैं और उनके दो पुत्र शहर से भार रहते हैं धाना यूनिवर्सिटी पुलिस का कहना है कि मृतक की पतनी के अनुसार मृतक राम नरेश मानसिक रूप से अस्वस्थ चल रहे थे उनका इलाज भी जारी था सुबह बालकनी में थे इसी दौरान हाथसा हो गया पुलिस पूरे मामले की छानबीन कर रही है फिलाल मृतक का पोस्ट मौटम कराया जा रहा है पीम रिपोर्ट आने के बाद ही कहा जा सकता है कि हाथसे के पीछे क्या कारण रहे होंगे पुलिस पूरे मामले की पड़ताल में चुटी होई है इन सत्तम रेजियमेंट में साती मंजल पर निवास करते हैं मानसिक रूप से कमजोर थे हैं इनका इलाज चलना था सोबेरे दूप बगएरा के लिए ऐसा लोग बता रहे थे धर परवार की राम नरेश राठवर जी अपनी पतिनी के साथ रहते थे इनके दोनों लड़के बहन नोकरी करते हैं तो साती मंजल चेह है किसी कारण से कोई चीज गिर गई या उसको देखने है इनका बेलंस कर गई और नीचे गिर गई इनका राम नरेश राठोर, पिता जी का नाम बैजनाद सिंग राठोर, उम्र चॉंसाट वर्श है यह कहां कि चित्र का मामगा है? यह सत्तम रेडिमेंट काज़